गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में आर्यों का भारत आगमन पढ़ेंगे, ठीक है। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोज़ हैं उनको लाइक और शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें, ठीक है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने आर्य कहाँ से आए थे, आर्य कौन थे, ठीक है, इन सभी बातों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं आर्यों का भारत आगमन। मैक्स मूलर के अनुसार भारत एवं ईरान के मध्य अवस्थित मध्य एशिया क्षेत्र से निकलकर एक शाखा यूरोप, दूसरी शाखा ईरान तथा तीसरी शाखा भारत में बसी थी, ठीक है। भारत में जो शाखा आई थी वह शाखा अफगानिस्तान से होते हुए हिंदूकुश पर्वत को पार करके सप्त सिंधु क्षेत्र आए तथा यहीं पर ये लोग बस गए थे, ठीक है। तो मैक्स मूलर के अनुसार जो आर्य हैं वो भारत एवं ईरान के मध्य स्थित थे, जो लोग रहने वाले थे वो आर्य थे तथा मध्य एशिया क्षेत्र से ये निकलकर आए थे और इनकी तीन शाखाएं थी, जिसमें से एक शाखा यूरोप, दूसरी शाखा ईरान तथा तीसरी शाखा भारत में बस गई थी। भारत में जो शाखा आई थी वह शाखा अफगानिस्तान से होते हुए हिंदूकुश पर्वत को पार करके सप्त सिंधु क्षेत्र में ये लोग आए थे और सप्त सिंधु क्षेत्र में ही ये बस गए थे। तो क्वेश्चन आ सकता है कि भाई भारत में जो आर्य हैं वो कहाँ आकर बसे थे, वो उनका स्थान कौन सा था, वह था सप्त सिंधु क्षेत्र। आर्यों की प्रशासनिक इकाई आरोही क्रम से पांच भागों में बंटी थी। वो पांच भाग कौन कौन से थे? कुल, ग्राम, विश, जन और राष्ट्र, ठीक है। ग्राम का मुखिया ग्रामीणी एवं विश का प्रधान विशपति कहलाता था। जन के शासक को राजन कहा जाता था। तो ग्राम का मुखिया ग्रामीणी, विश का प्रधान विशपति और जन का शासक राजन कहलाता था। आर्य सर्वप्रथम पंजाब एवं अफगानिस्तान में बसे थे। मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया को माना है। तो मैक्स मूलर का ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि मैक्स मूलर के अनुसार आर्यों का मूल निवास स्थान क्या था, वह था मध्य एशिया। आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता कहलाई, ठीक है। तो वैदिक सभ्यता कौन सी सभ्यता थी? जिस सभ्यता का प्रारंभ आर्यों ने किया था, आर्यों द्वारा जो निर्मित सभ्यता वो वैदिक सभ्यता कहलाई। आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। तो आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता कौन सी थी? ग्रामीण सभ्यता। आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता, आर्यों, आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता और आर्यों की भाषा संस्कृत थी।
अब देखिएगा आर्य कौन थे। इंडो आर्यन भाषा बोलने वाले लोग उत्तरी पश्चिमी पहाड़ों से आए थे तथा पंजाब के उत्तर पश्चिम में बस गए तथा बाद में गंगा के मैदानी इलाकों में जहां इन्हें आर्यन या इंडो आर्यन के नाम से जाना गया। ये लोग इंडो ईरानी, इंडो यूरोपीय या संस्कृत भाषा बोलते थे। आर्यन की उत्पत्ति के बारे में सही जानकारी प्राप्त नहीं है। इस पर अलग अलग विद्वानों के अलग विचार हैं। ये कहा गया है कि आर्यंस अल्पस के पूर्व के पूर्व यूरेशिया, मध्य एशिया, आर्कटिक क्षेत्र, जर्मनी तथा दक्षिणी रूप में रहे। अतः हम कह सकते हैं कि आर्यन उन लोगों को कहा जाता था जो प्राचीन इंडो यूरोपियन भाषा बोलते थे और जो प्राचीन ईरान और उत्तर भारतीय महाद्वीपों में बसने की सोचते थे। जहाँ पर आर्य बसे वह स्थान सप्त सिंधु प्रदेश कहलाया। ठीक है, इस सप्त सिंधु प्रदेश में सात नदियां आती हैं जो वैदिक काल की थी, जिनके नाम इस प्रकार से। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं, सप्त सिंधु प्रदेश में बहने वाली सात नदियों के नाम। ठीक है, सिंधु, वितस्ता जिसका पुराना नाम झेलम, पुरुषणी, रावी, सरस्वती, अस्कनी जिसको चेनाब भी कहा जाता था, सतुद्री, सतलज, विपाशा और व्यास। ठीक है, तो ये सात नदियां थी जो सप्तसिंधु प्रदेश में आती थी और ये सप्तसिंधु प्रदेश है, इसमें आर्य निवास करते थे। ठीक है, आर्यों का संघर्ष। भारत पर भरत गोत्र के राजा ने शासन किया तथा भरत को दस राजाओं का विरोध भी झेलना पड़ा। पांच आर्य और पांच गैर आर्य अर्थात अनार्य। यह युद्ध पुरुषणी या रावी नदी पर किया गया था। दस राज युद्ध दस राजाओं का युद्ध था। दस राज युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। इस युद्ध में एक तरफ आर्य कबीला तथा उनका मित्र पक्ष समुदाय था। इस समुदाय का सलाहकार अर्थात सेनापति ऋषि विश्वामित्र थे। दस राज युद्ध में सुदास के भरत जन कबीले की विजय हुई। उत्तर भारत के आर्य लोगों पर उनका अधिकार हो गया। इस भरत जन कबीले के नाम पर ही पूरे देश का नाम भारत पड़ा। ठीक है, दूसरी ओर भरत नामक समुदाय था। इस समुदाय का नेतृत्व त्रिस्तु नामक कबीले के राजा सुदास कर रहे थे। सुदास के प्रेरक अर्थात सेनापति ऋषि वशिष्ठ थे।
आर्यों के प्रथम दस्ते ने भारत में लगभग 1500 बीसी में आक्रमण किया। उन्हें भारत के मूल निवासियों जैसे दास व दस्यु से संघर्ष करना पड़ा। हालाँकि दास को आर्यन की तरफ़ से कभी भी आक्रमण के लिए उत्तेजित नहीं किया गया, पर दस्यु हत्या का ऋग्वेद में बार बार उल्लेख किया गया है। इंद्र को ऋग्वेद में पुरांद्र के नाम से भी उल्लेख किया गया है, जिसे किलों का भंजक भी कहा गया है। पूर्व आर्यन के किलों का उल्लेख हड़प्पा संस्कृति की वजह से भी किया गया है। आर्यन मूल निवासियों पर इसलिए भी विजय प्राप्त कर पाए क्योंकि उनके पास बेहतर हथियार, वरमान तथा घोड़े वाले रथ थे। आर्यन दो तरह के संघर्षों में व्यस्त रहे, एक तो स्वदेशी लोगों के और एक अपने आप में। आर्यन को पाँच आदिवासी जातियों में विभाजित किया गया, जिसे पंचजन कहा गया तथा गैर आर्यन की भी मदद प्राप्त की। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने आर्यों के बारे में जानकारी प्राप्त की। इस वीडियो से कई बार दो चार क्वेश्चन आपको मिल जाएँगे और एग्ज़ाम में आर्यों के बारे में काफ़ी कुछ पूछा भी जाता है, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इसी प्रकार से आपको और।